स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल पे और ये रही भैया प्रॉब्लम स्टेटमेंट। अब ये जो पैचेज है ना, इस तरह के आपके भी घर पे बन जाते हैं, सीलन के कारण भी हो सकते हैं, या फिर जैसे हमारे घर में छोटी बच्ची है तो वो कलाकारी कर देती है, क्योंकि पुराना जो पेंट था वो अच्छे से हटा के नहीं किया गया। तो भैया हल्के फुल्की जो पपड़ियाँ बनी ना, उनको इसने धीरे धीरे करके नाखून से निकाल दिया कुछ इस तरीके से। और ये पैच जो बड़ा एकदम ड्राइंग हॉल में तो सीधी सी बात है कि भैया एकदम थोड़ा गंदा दिखता है, और ऊपर वाला स्टिकर तो हमने थोड़ा इस तरीके से लगा दिया कि गंदा ना दिखे। लेकिन मेरे लिए जो बड़ी दिक्कत थी वो ये थी कि मैं इस टेबल पे बहुत ज़्यादा बार वीडियो बनाता हूँ तो ये बैकग्राउंड में दिखता थोड़ा सा ज़्यादा गंदा लग रहा था। तो सोचा क्यों ना आज इसका इलाज किया जाए। कुछ सोल्यूशन भी है, या तो पेंट किया जा सकता है या फिर इस पर Wallpaper लगाया जा सकता है। तो मैंने मंगा लिया Wallpaper. ये देखो, ये भैया अमेज़ोन से डिलीवर हुआ है और इसके अंदर कौन से कलर का थोड़ा दीवार से मैच होता हुआ मैंने Wallpaper मंगा लिया। ऑलमोस्ट जो इससे मैच कर जाए, थोड़ा प्रिंट जो है वो भी दिखा दूँगा आपको। देखो कलर कुछ है दीवार के जो एग्जिस्टिंग कलर है ना उससे थोड़ा मैच कर रहा है। और डिटेल की अगर मैं बात करूँ तो मैं दिखा देता हूँ कौन सी कंपनी का, यहाँ पे आप देख सकते हो। एमआरपी तो भैया बहुत कुछ लिखा होगा, लेकिन ये अराउंड वन फोर्टी रुपीज़ का मेरे को ये अमेज़ोन से पड़ा है। और बाकी डिटेल्स जो है यहाँ पे क्लियरली मेंशन की गई है। इस Wallpaper को अगर आप भी ख़रीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया है, बड़े आराम से आप इसको ख़रीद पाओगे। अगर आपकी भी येलो बैकग्राउंड वाली दीवार है ना तो बहुत अच्छा ये लुक इसका आता है। और अगर मैं क्लोज़ दिखाऊं तो कुछ इस तरीके का टेक्सचर है, नीचे स्क्वायर बने हुए हैं और ये देखो कुछ मतलब फ्लोरल प्रिंट्स है, मिक्स है, बट जो क्वालिटी है ना वो काफ़ी अच्छी है इस प्रिंट की भी और इवन इस मटेरियल की भी जो भी इसमें यूज़ किया गया है। तो चलिए भैया स्टार्ट कर लेते हैं कार्रवाई। और मैं थिकनेस दिखा देता हूँ ज़रा आपको, ज़्यादा तो शायद मैं वीडियो में डिटेल में नहीं दिखा पाऊँगा मतलब बहुत अच्छे से, बट फ़ोन के कैमरा से दिखा पाऊँगा कुछ इस तरीके के, बट मोर देन सफिशिएंट है। बहुत ज़्यादा थिक तो नहीं है बट ठीक ठाक सा है। अगर बात की जाए तो पुट्टी की जो लेयर होती है ना उससे कम है, पेंट की एक लेयर जो होती है उसके लगभग इक्विवेलेंट सा है। तो यहाँ पे ऑलरेडी दो कोट हो रखे हैं तो उतना तो नहीं हो पाएगा, लेकिन सिंगल कोट जितना तो ये असर जो है कर देता है अगर आप दीवार पे इसको पेस्ट करते हो। और अब मैंने कर दी शुरू कार्रवाई। अब 18 इंच की मोटाई है, जो दीवार थी मेरी उसकी जो मोटाई है, मतलब जिस पार्ट पे मैंने इसको पेस्ट करना था वो लगभग 19 इंच है, तो दोनों साइड से आधा आधा इंच तो बचेगा। बट आप देख सकते हैं कि मतलब अगर मैं चिपका पाया इसको अच्छे से तो आप भी बड़े आराम से इसको चिपका पाएंगे। वो चीज़ जो एज ऑफ डूइंग वर्क है ना वो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा इसके साथ। और ये देखो ये फाइनली जो है दीवार पे लग गया है और जो पैच था वो अब दिखना बिल्कुल भी बंद हो गया। और दिखना तो भैया Wallpaper लगने के बाद बंद हो ही जाना था, बट फिनिशिंग जो है वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। और ये Wallpaper किस तरीके का दीवार पे लग रहा है वो भी आप देख सकते हैं। तो भैया आपके घर में भी ये सीलन का कुछ पैच है या फिर बच्चों ने कलाकारी कर दी है थोड़े पार्ट पे, तो इस तरीके का Wallpaper मंगा के दीवार को रेनोवेट किया जा सकता है और एक अच्छा लुक जो है वो भी मिल जाएगा।
अब इसमें थोड़ा सा एक ड्रॉबैक भी है। यहाँ पे ये देखो, ये जो है ना, ये एकदम पास आने पे दिखेगा जो पुराना पैच था, क्योंकि यहाँ पे लेयर में थोड़ा सा डिफरेंस होगा। बट अगर आप दूर से देखते हैं ना तो ये डिफरेंस जो आपको बिल्कुल भी नोटिस नहीं होगा। मतलब अगर नया बंदा जिसको नहीं पता होगा उसको नहीं बता पाएगा, लेकिन जिसका आपका घर है तो सिर्फ आपको ही पता चल पाएगा। और ये जो पेपर है ना इसका बैक साइड वाला, इस पर भैया मेजरमेंट भी बहुत अच्छे से दी हुई है। मतलब एक बॉक्स बना हुआ है जो कि एक सेंटीमीटर का है, तो कटिंग में काफ़ी हेल्प हो जाती है। और भैया गुड टू गो है, थोड़ा सा उसको इम्प्रूव किया जा सकता है बैक साइड वाले पेपर को थोड़ा सा अलग लुक देने के लिए या फिर थोड़ा सा मैच करने के लिए मैंने पिलर के ऊपर की साइड भी यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट लगा दिया, जो शायद ऐसा लगे कि थोड़ा फ्लो सा बन जाए, ये सोच के मैंने ये पेपर लगाया था यहाँ पे, ताकि थोड़ा इस क्लॉक से ऊपर भी मतलब इनिशियल है कहाँ से इनिशिएट हो गया। ये भैया मेरा ही अपना आइडिया था, बाकी आपका अपना ओपिनियन है, आप ट्राई करना चाहो, लेकिन जो फाइनल लुक है वो कुछ इस तरीके की आ गई है, थोड़ा मैच सा लगने लग गया है। तो भैया मेरे को तो ये काफ़ी पसंद आया, थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा मतलब ये बाकी बचा हुआ पार्ट नीचे लग गया, तो मेरे को देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना।